नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2Danimation और 2Danimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कोई भी प्रोजेक्ट होता है जो 2Danimation के लिए, उस पर हम कैसे उसके जो वॉइस लगाते हैं, सभी का जो माउथ का सिंक्रोनाइज किया जाता है। आप ये मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, एक से ज़्यादा यहाँ पे कैरेक्टर है और सभी का जो वॉइस होता है वो लिपसिंग जो किया हुआ है अपना अपना वॉइस के साथ उसका lips का सिंक्रोनाइज कैसे करते हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको इस पूरा वीडियो को एक बार आपको चला के दिखाता हूं किस टाइप से इसका जो है वॉइस ओवर किया गया है। तो मैं क्या करता हूं, कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूं।
हाय सीजू, हाय नोबी, हाय सीजू। सीजू, मैं और रोबो पार्क जा रहे हैं घूमने के लिए, तुम भी चलोगे? अरे वाह, मैं भी तो पहले से ही सोच रहा था, चलो घूमने चलते हैं। फिर चलो, मजा आएगा, चलो मस्ती करेंगे। आज हम बड़े वाले पार्क में चलेंगे और ढेर सारी मस्तियां करेंगे। चलो फिर देर किस बात की।
तो आपने देखा कुछ इस टाइप से इसका जो है animation किया गया है। तो यहाँ पे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सभी कैरेक्टर को पहले वन बाय वन करके आपको बनाना पड़ेगा, उसको रिगिंग करना पड़ेगा। मैंने पूरा वीडियो आपको बना चुका हूँ कि कैसे यहाँ पे किसी भी कैरेक्टर को क्रिएट करते हैं और उसको रिगिंग कैसे करते हैं। अगर आपने मेरे नहीं देखे पीछे का वीडियो तो प्लीज़ जाकर देखें, या ऊपर मेरे आई बटन आ रहा है उस पर भी क्लिक करके आप इसका जो पूरा प्लेलिस्ट है वो आप देख सकते हैं। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन कैरेक्टर है, एक जो है ये कैरेक्टर है और एक ये है रोबो है और एक ये तीसरा कैरेक्टर है। यहाँ पे देखिए तीनों का जो है यहाँ पे फ्रेम बना हुआ है और एक ऊपर जो है कैमरा का लगा हुआ है जो कि जूम इन जूम आउट का काम कर रहा है और एक एक साउंड का लगा हुआ है। अभी मैं इसको देखिए इस टाइप से कैरेक्टर को मैं मूव किया हूँ, आप देख सकते हैं। आपने मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे वॉक कैसे कराते हैं इस किसी भी कैरेक्टर को। जब यहाँ पे आ गया, देखिए यहाँ पे साउंड आ गया। अगर आप देखें, मैंने साउंड भी आपको बताया हूँ कि कैसे lips का सिंक्रोनाइज किया जाता है। जब यहाँ पे ये साउंड आया तो हमारा जो ये कैरेक्टर है।
मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ। जब ये साउंड आया यहाँ पे तो मैंने क्या किया, इस कैरेक्टर को lips को जाके यहाँ से इसको मैं ऑन कर दिया। यहाँ से देखिए इसका जो है कैरेक्टर इस टाइप से बोला। यहाँ पे आने के बाद मैंने फिर से इसको क्या किया, यहाँ पे जो lip sync है इसका, इसको मैंने यहाँ से बंद कर दिया। यहाँ पे अगर देखें तो मैंने यहाँ से ऑन किया था और यहाँ पे इसको बंद कर दिया। उसके बाद इसको आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पे जब आया तो यहाँ पे जब ये कैरेक्टर बोलना शुरू किया तो मैंने क्या किया, यहाँ पे आया और इस कैरेक्टर को यहाँ जो है इसको लूप ऑन कर दिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे लूप ऑन किया हुआ है। उसके बाद ये कैरेक्टर यहाँ तक बोला, यहाँ पे आने के बाद इसका जो है लूपिंग जो है फिर से मैंने ऑफ कर दिया। तो ये जो है कंटिन्यू आपको करना पड़ेगा। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब भी किसी भी चीज़ का lip sync करते हैं तो वो lips जो है इस कैरेक्टर के ऊपर होना चाहिए, इसके जो हेड में नहीं होना चाहिए, lips बाहर होना चाहिए, तभी आप साउंड के साथ में हर किसी का lips जो है आप कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं फिर से। अब जब मैं इस आगे बढ़ता हूँ, आगे आने के बाद देखिए ये यहाँ से ये जो है रोबोट बोल रहा है, ये जब बोलना शुरू किया तो यहाँ से इसका जो lips है इसको मैंने फिर से यहाँ क्या किया, देखिए यहाँ पे लूपिंग कर दिया और यहाँ से जब आगे बढ़ाया हूँ यहाँ से मैंने इसका lips जो है लूपिंग को ऑफ कर दिया। यहाँ पे ये देखिए ये पॉइंट बना हुआ है, यहाँ पे इस पॉइंट पे आके इसका जो है लूपिंग हमने बंद कर दिया, देखिए बंद है। उसके बाद जब यहाँ पे आया, यहाँ पे देखिए ये कैमरा मूवमेंट है। अगर मैं आपको फुल स्क्रीन दिखाता हूँ यहाँ से, यहाँ से फिट टू विंडो है। अभी देखिए यहाँ पे कैमरा मूवमेंट है, यहाँ पे देख सकते हैं ये कैमरा मूवमेंट है। मैं बताऊंगा आगे कैमरा का मूवमेंट कैसे कराया जाता है। यहाँ पे जब आया तो ये स्क्रीन जो है जूम हो रहा है, आप देख सकते हैं ये स्क्रीन जो है ये पूरा इस कैमरे पे फोकस हो गया है, ये जो कैरेक्टर बोल रहा है। क्योंकि जब आप कोई भी cartoon देख रहे होंगे, आप देखते होंगे कि जो cartoon बोल रहा होता है वो जो है पूरा स्क्रीन पे आता है, बाकी cartoon वापस चला जाता है। तो ये जो है ये जूम हो गया जब ये कैरेक्टर बोल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ये कैरेक्टर जब बोल रहा है ये जूम हो गया। और देखिए मेरा जो है एक यहाँ से लाइन दिख रहा होगा, यहाँ तक ही स्क्रीन रेंडर में आएगा और ये स्क्रीन जो है ये कैमरा से बाहर हो चुका है। फिर यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, इसी टाइप से आप इसको जो है हर किसी पार्ट को lip sync करा सकते हैं। आपके पास बहुत सारा कैरेक्टर है उसको भी वन बाय वन करके कर। अब देखिए यहाँ पे फिर से ये कैमरा आ गया है। ये कैमरा जब क्या हुआ कि इस जो कैरेक्टर है इस पे फोकस कर रहा है, इसका मतलब ये है, देखिए यहाँ से मेरा स्क्रीन जो है रेंडर में आएगा, ये स्क्रीन से बाहर हो गया और ये स्क्रीन के अंदर आ गया। यहाँ से देखिए कैमरा मूवमेंट इस टाइप से आया।
उसके बाद फिर देखते हैं यहाँ से क्या हुआ। देखिए कैमरा इस कैरेक्टर पे फिर से फोकस आ गया। तो ये स्टेप से जब कैरेक्टर को आप करते हैं वन बाय वन, तो आपका जो कैरेक्टर, जो cartoon जो होता है एनिमेशन, वो भी अच्छा बनता है और जो है उसके बाद आपका जो है प्रोजेक्ट भी अच्छा लगने लगता है कि जिस भी कैरेक्टर को हो, जो कैरेक्टर बोल रहा है उसको आप फोकस में लाके फिर उसको lips का सिंक्रोनाइज या एनिमेशन उसको कर सकते हैं। आप देख सकते हैं फिर से मैंने इस कैरेक्टर को यहाँ पे लेके आया हूँ। तो दोस्तों इस टाइप से आप कोई भी प्रोजेक्ट को आप अच्छे तरीके से बना सकते हैं और उसको जो है lips का जो सिंक्रोनाइज होता है अपने वॉइस के साथ में उसको करा सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने पूरा का पूरा अभी इसके बारे में प्रोजेक्ट भी मैं लगाया था एक cartoon करके, उसको आप देख सकते हैं। देखिए जो भी कैरेक्टर यहाँ पे आ रहा है वो जो है जूम होके बड़ा हो रहा है, देख सकते हैं पूरा इस टाइप से जूम होके बड़ा हो गया। और लास्ट में देखिए ये तीनों कैरेक्टर जो है वन फ्रेम में आ रहा है। तो इस टाइप से आप कोई भी प्रोजेक्ट को आप एक कैरेक्टर हो या दो कैरेक्टर हो या दो से अधिक हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप हर किसी को जो भी साउंड को आप रिकॉर्ड करते हैं उस साउंड के अकॉर्डिंग आपका कैरेक्टर जो है उसको lips को जो है लूपिंग कर सकते हैं और उसको बंद कर सकते हैं। तो इस टाइप से दोस्तों आप अच्छे से प्रोजेक्ट बना सकते हैं। मैं कैमरा, इसमें एक नया चीज़ था कि कैमरा का मूवमेंट कैसे कराते हैं, मैंने अभी बताया नहीं हुआ अपने ट्यूटोरियल में, लेकिन आगे मैं कैमरा के बारे में जब बताऊंगा तो वहाँ पे आप ये देख सकते हैं। फिलहाल मैं ये दिखा रहा था कि आप किसी भी lips का सिंक्रोनाइज कैसे करते हैं एक से अधिक अगर आपके पास कैरेक्टर हो तो। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।